नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के hpexamaffairs में। आज हम टीचिंग ऑफ महात्मा गांधी से रिलेटेड सारे प्रीवियस क्वेश्चन करने वाले हैं जो भी आज तक HPPSC अलाइड के एग्जाम में पूछे गए हैं। आप सभी को पता है अलाइड की टोटल 64 वैकेंसीज जो है Himachal Pradesh में आ गई है, जिसके लिए जो है आपका प्री और मेंस एग्जाम होता है। प्री में लगभग 200 के अराउंड जो है क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, जिसमें से 7 से 10 क्वेश्चन डायरेक्टली किससे रिलेटेड होते हैं, महात्मा गांधी जी से रिलेटेड होते हैं। तो जितने भी आज तक अलाइड के एग्जाम हुए वहाँ से मैंने जो है गांधी जी के क्वेश्चन निकाल के इस पीडीएफ में डाल दिए। आपको आइडिया लग जाएगा कि किस टाइप के जो है गांधी जी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं अलाइड के एग्जाम में। तो जल्दी से जो है इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, with which of the following newspaper Gandhi ji was associated as editor. तो निम्न से किस समाचार पत्र के साथ महात्मा गांधी संपादक के रूप में जुड़े हुए थे। अब देखिए यहाँ पर 5 न्यूज़पेपर दे रखा है, क्या क्या नाम है, Harijan, Gujarat Darpan, Indian Opinion, Young India, Times of India. तो इनमें से कौन सी न्यूज़पेपर है जिसके एडिटर कौन थे, महात्मा गांधी जी थे। तो फर्स्ट का राइट आंसर क्या है, फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो है हरिजन। हरिजन के एडिटर भी महात्मा गांधी थे, इंडियन ओपिनियन के भी और यंग इंडिया के भी। जो हरिजन है इन्होंने 1933 में स्टार्ट की थी। इंडियन ओपिनियन जो है इन्होंने साउथ अफ्रीका में भी स्टार्ट कर दी थी, 1903 से लेके 1915 तक जो है एडिटर रहे थे इंडियन ओपिनियन के। कहाँ पर स्टार्ट की थी इन्होंने, साउथ अफ्रीका में ही स्टार्ट कर दी थी। इन्होंने एक फिनिक्स फार्म है जो डरबन में लगाया था, वहीं से इन्होंने जो है इसके एडिटर बन चुके थे। और नेक्स्ट क्या है, यंग इंडिया। यंग इंडिया जो है इन्होंने 1919 से लेके 1931 तक जो है एडिट की थी। तो तीनों ही newspaper Harijan, Indian Opinion, Young India, ये तीनों ही न्यूज़पेपर के एडिटर कौन थे, महात्मा गांधी जी थे। तो ये नाम याद रखने हैं, Harijan, Indian Opinion and Young India. First का राइट आंसर क्या है, फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन 4। ठीक है, ऑप्शन 4 इसका राइट आंसर है, हरिजन, इंडियन ओपिनियन और यंग इंडिया, इसके जो एडिटर थे वो महात्मा गांधी जी थे। सेकंड देखिए, what was the name of journal started by Gandhi ji in 1933। तो गांधी जी द्वारा 1933 में शुरू की गई पत्रिका का नाम क्या था। तो अभी आपको बताया मैंने 1933 में कौन सी स्टार्ट की थी उन्होंने, हरिजन। ठीक है, जो हरिजन है ये एक वीकली न्यूज़पेपर था जो इंग्लिश में एडिट करते थे गांधी जी। इन्होंने कब स्टार्ट की थी, 1933 में। तो हरिजन भी किसने जो है एडिट की है, ये गांधी जी ने ही एडिट की है, ये एक वीकली न्यूज़पेपर है। सेकंड का राइट आंसर ऑप्शन ए है। चलिए थर्ड देखते हैं, which one of the following journals were not edited by Mahatma Gandhi. तो इनमें से किस पत्रिका का संपादन महात्मा गांधी जी ने नहीं किया है। तो अभी हमने पढ़ लिया, इंडियन ओपिनियन का भी किया है, यंग इंडिया का भी किया है, हरिजन का भी किया है। जो न्यू इंडिया है इसके एडिटर जो है महात्मा गांधी जी नहीं थे। तो इंडियन ओपिनियन के भी हैं, यंग इंडिया के भी है, हरिजन के भी है, न्यू इंडिया के एडिटर महात्मा गांधी जी नहीं है। तो सेम टाइम के क्वेश्चन है, ये अलग अलग एग्जाम में पूछे गए हैं। जैसे अलाइड का 2019 में एग्जाम हुआ, 2017, 15, तो जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन थे उनसे मैंने यहाँ पर जो है ये पीडीएफ बनाई है। तो गांधी जी से रिलेटेड सारे क्वेश्चन आपको इस पीडीएफ में मिल जाएंगे। ये पीडीएफ भी मैं आपको दे दूंगा, नीचे हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है, उसे ज्वाइन कर लेना। लगभग 23,000 से ज़्यादा बच्चे वहाँ जुड़े हुए हैं, तो वहाँ आपको जो है फ्री पीडीएफ मैं देता रहता हूँ। तो ये पीडीएफ भी आपको जो है वहाँ पर मिल जाएगी। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, Up to which of the following session of the Congress the autobiography of Gandhi ji is written. तो कांग्रेस के निम्न से किस सत्र तक गांधी जी की आत्मकथा लिखी जाती है? तो गांधी जी की ऑटोबायोग्राफी है, नाम भी आपने सुना होगा, माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ। तो माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ ये ऑटोबायोग्राफी किसकी दी है? गांधी जी की। ये कब तक तैयार हो गई थी, सिंपली ये पूछना चाहते हैं। नागपुर सेशन जो 1920 में हुआ, मद्रास सेशन जो 1997 हुआ, तो ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि 1997 में जो है महात्मा गांधी जी जिंदा ही नहीं थे। ऑटोग्राफी का मतलब क्या हो गया, उन्होंने खुद लिखी होगी, तो ऑटोग्राफी 1997 में तो लिख नहीं सकते क्योंकि तब तक तो वो मर चुके थे, उनकी एसोसिएशन हो चुका था 1948 में ही। तो फिर देखिए बॉम्बे सेशन 1934, हरिपुर सेशन 1938। तो इसका राइट आंसर क्या है? फोर्थ का जो राइट आंसर है वो है नागपुर सेशन 1920। तो 1920 तक की जो उनकी लाइफ है, उनकी जर्नी है, उसके बारे में जो है इस बुक में बताया गया है, माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ। ये बुक इन्होंने खुद ही लिखी है, गांधी जी ने खुद ही लिखी है, तभी इसे ऑटोबायोग्राफी बोला गया है। ठीक है, ऑटोबायोग्राफी होता है खुद जो लिखता है अपनी आत्मकथा। तो नागपुर सेशन 1920 तक जो है गांधी जी की ऑटोग्राफी तैयार हो गई थी। क्या नाम है उसका? माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ। तो आपने सुना ही होगा। फोर्थ का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन ए है। फिफ्थ देखिए, who gave John Ruskin's book on to the last to Gandhi ji. तो जॉन रस्किन की पुस्तक on to the last Gandhi ji को किसने दी थी? तो एक बुक है, किसने लिखी थी? जॉन रस्किन ने। नाम क्या है? ऑन टू द लास्ट। ये गांधी जी को किसने दी थी ये पूछा जा रहा है। The author himself, J J Doak, Henry Polak, Callan Beach. तो फिफ्थ का राइट आंसर क्या है? फिफ्थ का जो राइट आंसर है वो है हेनरी पोलाक। तो ये हेनरी पोलाक जो है गांधी जी के दोस्त होते हैं। गांधी जी जो है साउथ अफ्रीका में ट्रैवल कर रहे होते हैं 1904 के अराउंड। तो उसमें जो है उन्होंने ट्रैवल कर रहे होते हैं ट्रेन में, लगभग 24 घंटे की ट्रेन होती है। तो उसमें जो है हेनरी पोलाक उन्हें ये बुक देते हैं ऑन टू द लास्ट पढ़ने के लिए, जॉन रस्किन द्वारा लिखी गई है और इससे काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस भी होते हैं गांधी जी। तो ये बुक किसने दी थी on to the last Gandhi ji को? ये दी थी हेनरी पोलाक ने। फिफ्थ का राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो अगर आपको अलाइड का स्टडी मटेरियल हमसे लेना होगा तो आप इस नंबर पर WhatsApp भी हमें कर सकते हो, seven zero one eight one eight six five six one पे। हमने जो है कंप्लीट स्टडी मटेरियल जो है अलाइड का बना दिया है विद टेस्ट सीरीज। ठीक है, साथ में आपको टेस्ट सीरीज दी जाएगी डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में, 10 टेस्ट सीरीज जो है लेटेस्ट पैटर्न में दी जाएगी। हिमाचल जी के कंप्लीट मिलेगा डिस्क्रिप्टिव एमसीक्यू, इंडियन जी के एक साल के करंट अफेयर मिलेंगे वो भी डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में मिलेंगे। तो हर एक चीज़ जो है यहाँ पर कवर की है। कुछ स्पेसिफिक टॉपिक होते हैं जैसे डिजास्टर मैनेजमेंट हो गया, इन्वायरमेंट एंड जनरल इश्यूज हो गए, टीचिंग ऑफ महात्मा गांधी होगी, जिनसे क्वेश्चन एग्जाम में आते ही आते हैं और काफ़ी सारे बच्चे इन चीज़ों को जो है स्किप कर लेते हैं, जैसे बजट हो गया, इकोनॉमिक सर्वे हो गया, तो वो सब चीज़ें आपको यहाँ दी जाएगी। सिलेक्टेड स्टूडेंट्स द्वारा बनाया गया पूरा कोर्स है। तो आप इस नंबर पर मुझे WhatsApp कर सकते हैं अगर आपने अलाइड का जो है स्टडी मटेरियल लेना होगा। इस बार पोस्टें भी काफ़ी अच्छी आ रखी है, 64 के अराउंड जो है वैकेंसीज आ रखी है। तो अगर किसी भी बच्चे को इंटरेस्ट होगा स्टडी मटेरियल पे, इस नंबर पर मुझे WhatsApp करके डिटेल ले सकता है। नेक्स्ट देखते हैं सिक्स क्वेश्चन क्या है, from where did Gandhi ji came across the three principle of his ideology. तो गांधी जी ने अपनी विचारधारा के तीन सिद्धांतों को कहाँ से प्राप्त किया था? तो कहाँ से प्राप्त किया था? डायरेक्टली आंसर बताता हूँ, John Ruskin's on to the last. ठीक है, जो जॉन रस्किन की बुक है ऑन टू द लास्ट, इससे जो है गांधी जी ने अपनी विचारधारा के तीन सिद्धांतों को जो है प्राप्त किया था। सिक्स का राइट आंसर क्या है? सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन बी है।
सेवन देखिए, Gandhi ji Satyagraha is based on. तो गांधी जी का जो सत्याग्रह है वो किस पर आधारित है? तो किस पर आधारित है? ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस पे भी आधारित है, एंड्स एंड मीन्स पे भी, मोरालिटी पे भी। इसका राइट आंसर क्या है? ऑल ऑफ the above. तो गांधी जी का सत्याग्रह जो है उन तीनों में ही जो है आधारित है। नेक्स्ट देखते हैं eighth, whose writing made a deep influence in shaping the ideas of Mahatma Gandhi. तो महात्मा गांधी के विचारों को आकार देने में किस लेखक का ने जो है गहरा प्रभाव डाला था? तो किसने डाला था? लेखक का नाम क्या है आपको बताना है। कार्ल मैक्स है, लियो टॉल्स्टॉय है, एल्बर्ट आइंस्टाइन है या बर्नार्ड रुसेल है। तो एट्थ का राइट आंसर क्या है? एट्थ का जो राइट आंसर है वो है लियो टॉल्स्टॉय। तो लियो टॉल्स्टॉय की भी जो है उन्होंने बुक पढ़ी थी जिसका नाम क्या है? The kingdom of God is within you. तो इसने भी जो है काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया था महात्मा गांधी को, उनके जो विचारों को जो है आकार देने में किस बुक ने मदद किया था? लियो टॉल्स्टॉय की बुक थी the kingdom of God is within you. तो कौन से लेखक ने जो है प्रभाव डाला था गांधी जी पे? वो है लियो टॉल्स्टॉय। एट्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। तो इन्होंने काफ़ी सारी जो है बुकें पढ़ी है, जैसे अभी ऑन टू the last भी पढ़ी हमने, जो जॉन रस्किन थी वो भी इन्होंने पढ़ी, लियो टॉल्स्टॉय की भी पढ़ी इन्होंने, the kingdom of God is within you. तो नॉवेल्स काफ़ी ज़्यादा जो है महात्मा गांधी जी पढ़ते थे, जिनसे उनकी जो है विचारधारा बदले, जो है काफ़ी इन्फ्लुएंस किया उन्होंने उनकी जो है विचारधाराओं को। नाइन देखिए, Article 36 to 51 of the Indian Constitution contain the directive principle of state policy. Identify the article which have the scope of Gandhian principles. तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 36 से 51 में राज्य के जो है नीति निर्देशक तत्व है, उन अनुच्छेदों की पहचान कीजिए जिनमें गांधीवादी सिद्धांतों का दायरा है। तो आपको बताना है, अगर आप इंडियन पॉलिटी पढ़ते होगे तो उसमें क्या है, directive principle of state policy आपको दे रखी है, यानी 36 से 51 आर्टिकल तक, ठीक है, 51 आर्टिकल तक दे रखे हैं। तो उसमें जो है गांधीयन प्रिंसिपल में कौन से जो है आर्टिकल जो है रिलेटेड है, तो कौन से है, 40 भी है, ठीक है, 40 आर्टिकल आपको सारे बताता हूँ। 43 हो गया, 43 बी हो गया, ये आपके जो है गांधीयन प्रिंसिपल से रिलेटेड है। एक 46 हो गया, 47 हो गया, 48 हो गया, तो सारे किससे रिलेटेड है, गांधीयन प्रिंसिपल से रिलेटेड है। तो राइट आंसर क्या होगा, आर्टिकल 40, 47, 48। आपको बता भी देता हूँ, जैसे आर्टिकल 40 हो गया, ये विलेज पंचायत से रिलेटेड है। 43 क्या है, ये प्रमोट कॉटेज इंडस्ट्री, जो कॉटेज इंडस्ट्री उसे प्रमोट करने से रिलेटेड है। 43 आपका कोऑपरेटिव सोसाइटी से रिलेटेड है। 46 हो गया जो एजुकेशन है प्रमोट करना उसे, और साथ में जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट है वीकर सेक्शन का उसको भी प्रमोट करना, वो 46 आर्टिकल में बताया गया। 47 में बताया गया है जो पब्लिक हेल्थ है उसे इंप्रूव करना है। 48 में बताया है जैसे कि प्रोहिबिट करना है यहाँ पर जो काउज का स्लॉटर होता है उनकी ब्रीड को इंप्रूव करना। तो ये सारे जो आर्टिकल है किससे, गांधीयन प्रिंसिपल पे बेस्ड है। तो वही चीज़ पूछा है इसमें कि 36 से 51 आर्टिकल जो है directive principle of state policy है, इसमें कौन से जो है गांधीयन प्रिंसिपल से जो है रिलेटेड है, तो कौन से हो गए 40, 47, 48। नाइन्थ का राइट आंसर ऑप्शन डी है। चलिए 10 देखते हैं। Of the following who was the first recipient of Gandhi peace prize. तो इनमें से गांधी शांति पुरस्कार के पहले प्राप्तकर्ता कौन थे? तो आपको बताना है जो गांधी जी पीस प्राइज है ये सबसे पहले किसको मिला था? Mother Teresa, Nelson Mandela, Julius Nyerere खान अब्दुल गफर खान। तो टेंथ का राइट आंसर क्या है? टेंथ का जो राइट आंसर है वो है जूलियस नेरर। ठीक है, जूलियस नेरर जो है इन्हें गांधी जी पीस प्राइज मिला था सबसे पहले। कब मिला था? 1995 में। तो फर्स्ट रिसिपिएंट है गांधी जी पीस प्राइज के, कौन? जूलियस नेरर। टेंथ का राइट आंसर ऑप्शन सी है। चलिए इलेवन देखते हैं। In which one of the following languages was the book Hind Swaraj originally written? तो इनमें से किस भाषा में मूल रूप से जो है हिंद स्वराज पुस्तक लिखी गई थी? तो आपको बताना है ये पुस्तक जो है, बुक जो है हिंद स्वराज, ये किसने लिखी है? ये भी महात्मा गांधी जी ने लिखी है। तो ये कौन सी भाषा में जो है ओरिजिनली लिखी गई थी? गुजराती में, हिंदी में, इंग्लिश में या मराठी में? तो इलेवंथ का राइट आंसर क्या है? इलेवंथ का जो राइट आंसर है वो है गुजराती। ठीक है, गुजराती में जो है हिंद स्वराज पुस्तक लिखी गई है। किसने लिखी है? महात्मा गांधी जी ने ही लिखी है। जब महात्मा गांधी जी जो है इंडिया से साउथ अफ्रीका जा रहे थे कुछ 1908 या 1909 के अराउंड, तो 10 दिन की उनकी शिप थी, शिप से जा रहे थे, तो शिप में ही उन्होंने जो है 10 दिन में इस बुक को लिखा था हिंद स्वराज। तो किसने लिखी है? महात्मा गांधी जी ने लिखी है हिंद स्वराज। कौन सी भाषा में लिखी थी? गुजराती में लिखी थी। इलेवंथ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। चलिए ट्वेल्थ देखते हैं। Against which one of the following did Mahatma Gandhi undertake fast on to death in 1932? तो निम्न से किस एक के विरुद्ध जो है महात्मा गांधी ने 1932 में आमरण अनशन किया था? तो फास्ट ऑन टू डेथ रखा था महात्मा गांधी जी 1932 में। किसके खिलाफ रखा था, किस चीज़ के विरुद्ध रखा था? Separate electorates for depressed class, Hindu Muslim communal rights, death sentence against revolutionary nationalist, violence at Chauri Chaura. तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका जो राइट आंसर है वो है separate electorates for depressed class. जो पिछड़े हुए वर्ग थे उनको जो है रिजर्वेशन दी जा रही थी, तो उसके विरुद्ध जो है महात्मा गांधी ने जो है फास्ट ऑन टू डेथ रखा था 1932 में। तो ट्वेल्थ का राइट आंसर क्या है? ट्वेल्थ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। तो ब्रिटिशर्स थे वो भारत में उन्होंने कब्जा कर रखा था, तो डिवाइड करने की जो उनकी पॉलिसी थी, सबको बांटे जा रहे थे। पहले हिंदू मुस्लिम को बांटना चाहते थे, फिर बाद में जो है पिछड़े वर्ग है उन्हें बांट रहे थे, उनके लिए जो है अलग से जो है वो रिजर्वेशन ला रहे थे। तो वो सब जो है ब्रिटिशर्स की पॉलिसी थी। तो उसी के अगेंस्ट जो है महात्मा गांधी जी जो है 1932 में खड़े हुए, जब उन्होंने एक नया बिल लेके आए कि सेपरेट इलेक्टोरेट होगा किसके लिए? डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए। तो ट्वेल्थ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। थर्टीन देखिए, under which one of the following organisation was a movement launch by Mahatma Gandhi to register protest against the Rowlatt bill in 1990? तो निम्नलिखित संगठनों में से किस एक के तहत महात्मा गांधी द्वारा 1990 में रॉलेट बिल के खिलाफ विरोध दर्ज करने के लिए आंदोलन शुरू किया था? तो रॉलेट बिल जो है ब्रिटिशर्स लेके आए थे 1919 में, उसके विरुद्ध जो है प्रोटेस्ट किया गया था महात्मा गांधी द्वारा। तो कौन सी संगठन के जो है नेतृत्व में, कौन से संगठन के अंडर जो है ये उन्होंने प्रोटेस्ट चलाया था? इंडियन नेशनल कांग्रेस, सत्याग्रह सभा, कांग्रेस खिलाफत कमेटी या स्वराज पार्टी। तो इसका जो राइट आंसर है थर्टीन का वो क्या है? वो है सत्याग्रह सभा। तो ये सत्याग्रह सभा जो है इन्होंने ही फॉर्म की थी महात्मा गांधी जी ने, और इसके अंदर जो है प्रोटेस्ट चलाया गया था किसके खिलाफ? रॉलेट बिल के खिलाफ जो है प्रोटेस्ट चलाया गया था 1990 में। तो ये जो फॉर्म किया था महात्मा गांधी ने ही सत्याग्रह सभा को फॉर्म किया था और इसी के अंडर जो है प्रोटेस्ट चलाया गया था रॉलेट बिल के अगेंस्ट। 14 देखिए, which one of the following was not a part of a constructive work of Gandhi during the freedom struggle of India? तो निम्न में से कौन सा एक भारत के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान गांधी के रचनात्मक कार्य का हिस्सा नहीं था? तो जब ब्रिटिशर्स के खिलाफ जो है गांधी जी।
स्ट्रगल चला रहे थे, अपना जो है सत्याग्रह चला रहे थे, इतनी सारी एक्टिविटीज़ कर रहे थे, तो कौन सी चीज़ उन्होंने इनमें से नहीं की है? तीन तो करी है और एक चीज़ नहीं की है, आपको बतानी है। तो नेशनल एजुकेशन के लिए उन्होंने वर्क किया, हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए उन्होंने वर्क किया, स्ट्रगल अगेंस्ट अनटचेबिलिटी, अनटचेबिलिटी को खत्म करने के लिए उन्होंने वर्क किया, जो फॉर्मेशन ऑफ ट्रेड यूनियन है ये काम उन्होंने नहीं किया, ठीक है। तो जो गांधीयन जो है गांधी जी है, उन्होंने फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान जो है फॉर्मेशन ऑफ ट्रेड यूनियंस के लिए जो है काम नहीं किया, बाकी तीनों के लिए जो है उन्होंने काम किया है। 14 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। 15 देखिए, which three things Gandhi ji vowed to not touch in England. तो गांधी जी ने इंग्लैंड में किन तीन चीज़ों को छूने से जो है मना किया था, कसम खाई थी कि इन चीज़ों को हम मैं जो है कभी नहीं छूऊंगा। तो कौन सी तीन चीज़ें थी? तो इसका राइट आंसर है वाइन, वुमेन एंड मीट। तो वाइन शराब हो गई, वुमेन जो है औरत हो गई, मीट जो हो गई आपका मांस हो गया। तो इन तीनों चीज़ों को जो है गांधी जी ने इंग्लैंड में जो है कसम खाई थी कि मैं इन तीन चीज़ों को नहीं छूऊंगा। 15 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। 16 देखिए, अब ये सब चीज़ें कैसे पता लग रही है? अब उनकी ऑटोबायोग्राफी है माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ, उसमें जो है ये सारी चीज़ें उन्होंने बता रखी है, अपनी लाइफ जर्नी के बारे में बता रखा है, तो वहीं से जो है क्वेश्चन बन रहे हैं। तो पूरा महात्मा गांधी से रिलेटेड आपको पता होना चाहिए कि साउथ अफ्रीका में उन्होंने क्या किया, इंडिया में उन्होंने क्या किया, उनकी बुक्स में जो है क्या क्या चीज़ें दी गई है, या फिर उन्होंने जो बुक रीड करी उनसे उनकी आइडियोलॉजी में क्या फ़र्क आया, तो वो सब चीज़ें जो है यहाँ पर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर देखिए 16 क्या लिखा है, who had said man and women are equal rank but they are not identical. तो ये किसने कहा था? पुरुष और महिला समान रैंक के हैं लेकिन वह एक समान नहीं है। तो किसकी बात हो रही है? महात्मा गांधी से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो महात्मा गांधी जी ने ही कहा था। तो ये सारी चीज़ें महात्मा गांधी जी द्वारा कही गई है। अब देखिए नेक्स्ट भी है, by Ram Rajya I did not mean Hindu Rajya, I mean Ram Rajya divine Rajya, the kingdom of God. For me Ram and Rahim are one of the same deity. तो राम राज्य से मेरा तात्पर्य हिंदू राज्य से नहीं है, मेरा मतलब राम राज्य दिव्य राज्य ईश्वर के राज्य से है। मेरे लिए राम और रहीम एक ही देवता हैं। तो इसने कहा था, ये भी महात्मा गांधी जी ने ही कहा था। तो उनकी बुक्स में ही ये सब चीज़ें दे रखी है। अब देखिए, मुझे विश्वास है कि जहाँ कायरता और हिंसा के बीच केवल एक विकल्प है, मैं हिंसा का ही जो है सलाह दूंगा। तो ये भी किसने कहा था? ये भी महात्मा गांधी जी ने ही कहा था। I do believe that where there is only choice between cowardice and violence I would advise violence. ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या है? महात्मा गांधी जी ने ही ये कहा था। 19 देखिए, who was the political guru of Mahatma Gandhi. तो महात्मा गांधी के जो है राजनीतिक गुरु कौन थे? तो सबको पता है, इजी सा क्वेश्चन है, गोपाल कृष्ण गोखले, ये जो है महात्मा गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु थे। नेक्स्ट देखिए, where did Mahatma Gandhi discover and use Satyagraha as a technique for political struggle for the first time. तो महात्मा गांधी ने पहली बार राजनीतिक संघर्ष के लिए एक तकनीक के रूप में सत्याग्रह के खोज और उपयोग किया था। तो सबसे पहले जो है उन्होंने सत्याग्रह कहाँ पर किया था? साउथ अफ्रीका में ही किया था, उसके बाद इंडिया में किया था। सबसे पहले कहाँ किया? साउथ अफ्रीका में जो है उन्होंने किया था। 21 देखिए, in which year did Mahatma Gandhi establish Sabarmati Ashram in Ahmedabad. तो महात्मा गांधी ने जो है अहमदाबाद में साबरमती आश्रम की स्थापना कब की थी? तो कब की थी? डायरेक्टली आंसर बताओ, 1916 में। ठीक है, 1960 में जो है उन्होंने साबरमती आश्रम की जो है स्थापना की थी। अब उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन जो है एग्जाम में फिर आ गया कि what name did Gandhi ji give to his ashram at Ahmedabad. तो अहमदाबाद में जो उन्होंने आश्रम बनाया था उसको नाम क्या दिया था? सत्याग्रह आश्रम। ठीक है, सबसे पहले जो उन्होंने स्टैब्लिश किया 1916 में जो है उन्होंने स्टैब्लिश किया सत्याग्रह आश्रम, बाद में उसका नाम चेंज करके साबरमती आश्रम उन्होंने रख दिया था। ठीक है, तो गांधी जी ने पहले क्या स्टैब्लिश किया? सत्याग्रह आश्रम 1916 में, बाद में चेंज करके क्या पड़ गया? साबरमती आश्रम जो है चेंज करके नाम पड़ गया। 23 देखिए, where did Mahatma Gandhi launch his first satyagraha in India. तो फर्स्ट सत्याग्रह जो है भारत में गांधी जी ने कब चलाया था, कहाँ चलाया था? तो वो चलाया था चंपारण में। कब चलाया था? 1917 में। ठीक है, सबसे पहला सत्याग्रह कहाँ किया था? चंपारण में जो है महात्मा गांधी जी ने किया था। कब किया था? 1917 में। डेट भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, what was the most important element of satyagraha. तो सत्याग्रह का सबसे महत्वपूर्ण तत्व क्या है? तो सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट क्या है सत्याग्रह का? वो है नॉन वायलेंस। ठीक है, नॉन वायलेंस जो है सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट है सत्याग्रह का। 24 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। 25 देखिए, in which satyagraha Gandhi ji use the last weapon of hunger strike. तो किस सत्याग्रह में गांधी जी ने भूख हड़ताल के अंतिम हथियार का इस्तेमाल किया था? तो सबसे पहले जब इंडिया में आए तो सबसे पहले जो है हंगर स्ट्राइक उन्होंने कहाँ पर की थी? तो इजी इजी क्वेश्चन है, अहमदाबाद टेक्सटाइल मिल स्ट्राइक। ठीक है, अहमदाबाद टेक्सटाइल मिल स्ट्राइक हुई थी, ये कब हुई थी? 1918 में। तभी उन्होंने जो सबसे पहले जो है हंगर स्ट्राइक का जो है यूज किया था। तो ये ईजी क्वेश्चन है। अब जो है क्वेश्चन का लेवल बढ़ता जा रहा है। अगर 2019 में देखोगे अच्छे लेवल के क्वेश्चन पूछे गए थे, अब जो है और अच्छे लेवल के क्वेश्चन जो है पूछे जा रहे हैं। तो 2015 में अगर हम देखें उस टाइम इतना कॉम्पिटिशन नहीं था, क्वेश्चन का लेवल भी इतना अच्छा नहीं था। सतारह में थोड़ा सा बढ़ेगा, अठारह में थोड़ा बढ़ेगा, उन्नीस में थोड़ा बढ़ गया, अब भी जो है आपका बढ़ेगा। तो ऐसे नहीं कि ईजी क्वेश्चन पूछेंगे। 26 देखिए, which one of the following events marks the beginning of the civil disobedience movement under Gandhi ji. तो इनमें से कौन सी घटना गांधी जी के तहत जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की प्रतीक है? तो कौन सी है बताइए? रोलेट सत्याग्रह, बरदोली सत्याग्रह, सॉल्ट सत्याग्रह या गांधी इरविन पैक्ट। तो 26 का राइट आंसर क्या है? 26 का जो राइट आंसर है वो है सॉल्ट सत्याग्रह। ठीक है, सॉल्ट सत्याग्रह जो 1930 था, तब महात्मा गांधी ने क्या चलाई थी? दांडी मार्च चलाई थी, और जो सॉल्ट लॉ था उसे तोड़ा था। उसी से माना जाता है कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट उसी मूवमेंट से जो है स्टार्ट हुई थी। तो कौन सा सॉल्ट सत्याग्रह जो है उनके अकॉर्डिंग, महात्मा गांधी जी के अकॉर्डिंग जो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का जो है स्टार्टिंग थी। 26 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। चलिए 27 देखते हैं, when was civil disobedience movement called off finally by Gandhi ji. तो आपने देखा 1930 में जो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट की गई, सॉल्ट सत्याग्रह, सॉल्ट का जो लॉ था उसे जो है तोड़ा गया था, उससे जो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट हुई। बाद में जो है गांधी जी ने उसे वापस भी बुला लिया था, यानी उस जो मूवमेंट स्टार्ट की थी उसे खत्म भी कर दिया था, बंद भी कर दिया था। तो 27 कब किया था? 27 का राइट आंसर क्या है? 1934। तो 1934 में बंद कर दिया। 1930 में जो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट हुई और 1934 में जो है फिनिश हो गई। 27 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। 28 देखिए, in which one of the following movement did Mahatma Gandhi give the mantra do or die to the people of India. तो इनमें से किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने भारत के लोगों को करो या मरो का जो है आपका स्लोगन दिया था? तो कौन से स्लोगन है? करो और मरो, डू और डाई, ये कौन से जो है मूवमेंट में दिया था, रोलेट सत्याग्रह में, क्विट इंडिया मूवमेंट में, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में, या नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में। तो बहुत ईजी आंसर है क्विट इंडिया मूवमेंट, जो आपका 1942 में हुआ। इसमें जो है ये स्लोगन दिया था महात्मा गांधी ने, डू और डाई। 28 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए ये अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, ये शायद 2019 में पूछा होगा, तो मैं कह रहा हूँ आपको लेवल अब इंक्रीज कर रहे हैं। जैसे क्वेश्चन देखिए, popularly known as Miraben, a staunch disciple of Gandhiji, was sent to Delhi to apprise the Viceroy about the Congress Working Committee resolution on the Quit India Movement. What was her real name? तो कहना क्या चाहता है इसमें, गांधी जी की एक कट्टर शिष्य मीराबेन के नाम से लोकप्रिय वायसराय को भारत छोड़ो आंदोलन पर कांग्रेस कार्य समिति के संकल्प के बारे में अवगत कराने के लिए दिल्ली भेजा गया था। उसका असली नाम क्या था? तो गांधी जी की एक कट्टर शिष्य थी जिनका नाम आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है, जिन्हें जो है दिल्ली भेजा गया था वायसराय को बताने के लिए कि जो है क्विट इंडिया मूवमेंट जो है हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो आपको उन लेडी का जो है नाम पूछा जा रहा है यहाँ पर, मिस कैथरीन है, मिस रमाया है, मिस दुर्गा है, मिस लेड है। तो बताइए मीरा बाई, मीरा बेन, ठीक है, मीरा बेन जो है उनका नाम रखा गया था, असली नाम पूछा गया है। तो मीरा बेन को तो भेजा गया था दिल्ली की, हाँ आपको वाइसरॉय को बताना है कि जो है क्विट इंडिया मूवमेंट जो है अब स्टार्ट करने वाले हैं, तो आपको बताना है मीरा बेन का असली नाम क्या था। तो क्या नाम था? मिस स्लेड, ठीक है, मिस स्लेड। अगर पूरा बोलूँ तो मेडेलाइन स्लेड, ठीक है, मेडेलाइन स्लेड जो है इनका नाम था, जिनका पॉपुलर नेम क्या था, मीरा बेन के नाम से वो जानी जाती थी। तो उनका ओरिजिनल नेम पूछा था वो मिस स्लेड है। तो देख सकते हो अच्छे लेवल के क्वेश्चन अगर पूछेंगे तब आपको प्रॉब्लम आ सकती है। थर्टी देखिए, which session of Congress was presided over by Gandhi ji. तो कांग्रेस के किस अधिवेशन को अध्यक्षता जो है गांधी जी ने की थी? तो सबको पता है किसने कौन से सेशन को की थी गांधी जी ने, बेलगाम, ठीक है। बेलगाम कब की थी? 1924 में की थी। तो कौन सा कांग्रेस का सेशन था? बेलगाम वाला था 1924, जिसे जो है अध्यक्ष, जिसको प्रेजाइड किसने किया था? गांधी जी ने किया था। थर्टी का राइट आंसर ऑप्शन डी है। थर्टी वन देखिए, Anasuya Ben, one of Gandhi ji main lieutenant was the sister of. Gandhi ji की मुख्य लेफ्टिनेंट में से एक अनुसुईया बेन किसकी बहन थी? तो देखिए ये भी अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि उनके एक लेफ्टिनेंट थी, गांधी जी की मेन लेफ्टिनेंट थी अनसुईया बेन, ये किसकी बहन थी पूछा जा रहा है। अंबालाल साराभाई की, जमुनालाल बजाज की, घनश्याम दास की, वलचंद हीराचंद की। तो थर्टी वन का राइट आंसर क्या है? थर्टी वन का जो राइट आंसर है वो है अंबालाल साराभाई। तो अंबालाल साराभाई की बहन थी कौन? अनसुईया बहन, ये गांधी जी की मेन लेफ्टिनेंट थी। थर्टी वन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। थर्टी टू देखते हैं, in the opinion of Gandhi ji which one of the following method is best for conflict resolution. तो गांधी जी के अकॉर्डिंग कौन सा जो है कॉन्फ्लिक्ट, अगर किसी दो व्यक्ति के बीच में या दो पार्टी के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो जाए तो सबसे अच्छा मेथड कौन सा होगा, सबसे अच्छा मेथड इनमें से कौन सा होगा? Suppression of conflict, non cooperation, suppression of talk, mutual dialogue या डिप्लोमेसी। तो इसका राइट आंसर क्या है? म्यूचुअल डायलॉग, ठीक है, दोनों के बीच में म्यूचुअल डायलॉग होना चाहिए ताकि जो कॉन्फ्लिक्ट है उसे जो है सुलझाया जा सके। तो थर्टी टू का राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो बेस्ट मेथड क्या होगा अगर किसी कॉन्फ्लिक्ट को जो है हल करना होगा तो म्यूचुअल डायलॉग, किसके अकॉर्डिंग? गांधी जी के। थर्टी टू का राइट आंसर ऑप्शन सी है।
थर्टी थ्री देखिए, which one of the following is correct about Gandhi ji. तो गांधी जी के बारे में से निम्न में से क्या सही है, तो आपको बताना है। इनमें से चार आपको यहाँ पर सेंटेंस दे रखे, क्या इनमें से जो है महात्मा गांधी जी के बारे में सही है। डायरेक्टली राइट आंसर बता दो, he is believed in the maxim of the government is the best which governs the least. तो इसका मतलब क्या हो गया, गांधी जी बिलीव क्या करते थे, the government is best which governs the least. तो गवर्नमेंट सबसे अच्छी कौन है, जो सबसे कम जो है गवर्न करे। तो वो थर्टी थ्री का राइट आंसर ऑप्शन ए है, ठीक है। कौन सी गांधी जी के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। थर्टी फोर देखिए, which one of the following according to Mahatma Gandhi is the main pillar of communal harmony. तो इनमें से आपको चारों में से बताना है मेन क्या है कम्युनल हार्मनी का, तो वो क्या है, सर्वधर्मा संभव। तो सर्वधर्मा संभव जो है गांधी जी के अकॉर्डिंग मेन पिलर है कम्युनल हार्मनी का। थर्टी फाइव देखते हैं, which one of the following harshly criticized by Mahatma Gandhi in Hind Swaraj. तो हिंद स्वराज किसने लिखी थी, महात्मा गांधी जी ने लिखी थी। अभी हमने पढ़ा था, पहले क्वेश्चन आया था कौन सी लैंग्वेज में लिखी थी, गुजराती में जो है उन्होंने लिखी थी। तो उस बुक में जो है महात्मा गांधी ने किसे जो है किस चीज़ की आलोचना की है, किस चीज़ की आलोचना करी है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की जो है आलोचना करी है महात्मा गांधी ने। कौन सी बुक में, उनकी बुक है हिंद स्वराज। तो उस बुक में जो है महात्मा गांधी ने कौन सी चीज़ की आलोचना की है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की। थर्टी फाइव का राइट आंसर ऑप्शन बी है। तो ये सारे क्वेश्चन जो है एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। अगर आप हमसे स्टडी मटेरियल लेना चाहते हो तो इस नंबर पर WhatsApp करना है, या फिर नीचे हमारे ऐप का लिंक दिया है, ऐप को डाउनलोड कर लेना। वहाँ पर जो है आपको लेटेस्ट पैटर्न में टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी। टेस्ट सीरीज बस कंप्लीट होने वाली है, करंट अफेयर उसमें ऐड करो। सारे जो क्वेश्चन है मैंने खुद एंटर किए, उसमें खुद डाले हुए हैं, सारी टेस्ट सीरीज खुद बनाई है विद डिस्क्रिप्शन, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में, ऐसा नहीं कि क्वेश्चन और उनका आंसर, आंसर है तो उसकी डिस्क्रिप्शन भी दे रखी है। तो बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज जो है आपके लिए मैंने बना रखी है अलाइड एग्जाम के लिए। कहीं पर भी आपको ऐसी नहीं मिलेगी, हाँ डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में हर एक क्वेश्चन अपने तरफ से जो है मैंने डाला हुआ है, अच्छे लेवल के डाले हुए हैं, ऐसे नहीं कि हाँ इजी क्वेश्चन रखने की कोशिश की है, मुश्किल से मुश्किल पेपर बनाने की कोशिश की कि अगर मुश्किल पेपर आ जाए तो आप कितना जो है स्कोर कर पाओगे। तो बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज बना रखी है। नीचे हमारे ऐप का लिंक दिया है, वहाँ पर जो है अलाइड टेस्ट सीरीज नेम से आपको कोर्स मिल जाएगा, तो उसे चेकआउट जरूर करना। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर थर्टी सिक्स क्या है, according to Mahatma Gandhi the relation between capital and labour is that of. तो कैपिटल और लेबर के बीच में क्या रिलेशन है महात्मा गांधी जी के अकॉर्डिंग, वो है कॉन्फ्लिक्ट की, ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट की जो है रिलेशन है कैपिटल एंड लेबर के बीच में। थर्टी सेवन देखते हैं, what name did Gandhi ji give to his scheme of education. तो गांधी जी ने अपनी शिक्षा योजना को कौन सा नाम दिया था, तो गांधी जी ने अपनी जो स्कीम ऑफ एजुकेशन थी उसे क्या नाम दिया था, नई तालीम। तो नई तालीम जो है उन्होंने नाम दिया था अपनी स्कीम ऑफ एजुकेशन को। थर्टी सेवन का राइट आंसर ऑप्शन सी है। थर्टी एट देखिए, according to Gandhi ji which of the following has made India bankrupt. तो गांधी जी के अनुसार निम्न से किसने भारत को जो है दिवालिया बना दिया था, तो किसने बनाया था, रेलवेज ने भी बना दिया था, लॉयर्स ने भी, डॉक्टर्स ने भी, तो ऑल ऑफ the. तो गांधी जी के अकॉर्डिंग इन तीनों ने ही जो है गांधी इंडिया को जो है बैंकरप्ट बना दिया था। नेक्स्ट देखते हैं thirty nine, which event did Gandhi ji regard as advent of Satyagraha in India. तो गांधी जी ने किस घटना को भारत में सत्याग्रह के आगमन के रूप में माना था, तो किस घटना को माना था, गुजरात में जो है एक कस्टम लगाया जाता था, ये आपका जो है कस्टम हार्डशिप थी जो किस पे लगाई जाती थी, थर्ड क्लास जो पैसेंजर्स होते हैं जो ट्रेन में ट्रैवल करते थे, तो उसके विरुद्ध जो है गांधी जी स्टैंड लिया था, उन्होंने रिमूव भी किया था ये कस्टम हार्ड, हार्डशिप को, तो इसे बोलते हैं विराग्राम कस्टम, ठीक है, विरामग्राम कस्टम्स। तो इनके अकॉर्डिंग, गांधी जी के अकॉर्डिंग ये जो है सत्याग्रह के आगमन के रूप में माना गया, भारत में जो है सत्याग्रह के आगमन के रूप में माना गया था। 39 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। 40 देखिए, where did Gandhi ji meet a lady who helped him get rid of untruth. तो गांधी जी की मुलाकात जो है उस महिला से कहाँ हुई थी जिसने उन्हें असत्य के जो है छुटकारा दिलाने में मदद की थी, तो कहाँ पर हुई थी? ब्रिटेन में हुई थी। तो ये आपके सारे जो है आज तक आए हुए महात्मा गांधी जी से रिलेटेड क्वेश्चन है जो अलाइड के एग्जाम में अब तक पूछे गए हैं। तो नेक्स्ट भी जो आपका एग्जाम होने वाला है उसमें भी 7 से 10 क्वेश्चन जो है आपके गांधी जी से रिलेटेड आएंगे। नेक्स्ट वीडियो में जो है मैं आपको डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन कराऊंगा जो आज तक आए हुए हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट हो गया, यहाँ से भी जो है डेफिनेटली आपके 7 से 10 क्वेश्चन जो है एग्जाम में आते हैं। तो कुछ ऐसे टॉपिक है जिन्हें हम छोड़ नहीं सकते, जहाँ से आपके डेफिनेटली एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, तो इनको छोड़ना नहीं है। जैसे जेंडर इशूज हो गया, वहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, या फिर इन्वायरमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं। एक साल का करंट अफेयर हो गया आपका, बजट हो गया, इकोनॉमिक सर्वे हो गया, ये ऐसी चीज़ें जिनको आपको छोड़ना नहीं है। अगर करंट अफेयर नहीं पढ़ी तो एग्जाम देने का कोई फायदा नहीं। करंट अफेयर के बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं Allied Services एग्जाम में। तो आपके लिए जो है मैंने पूरा स्टडी मटेरियल बना रखा है, seven zero one eight one eight six five six one, इस पर एक बार WhatsApp करना और डिटेल लेना, लेना ना लेना वो बात की बात है, एक बार डिटेल लेना कि क्या स्टडी मटेरियल जो है आपको मिलने वाला है। बाकी मैं आपसे अगली क्लास में लूंगा। वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके बताना अगर कुछ खराब लगा होगा तो मैं उसे सही करने की पूरी कोशिश करूंगा। बाकी आपसे अगली क्लास में मिलता हूँ, तब तक के लिए शब्बा खैर, थैंक यू।